हेलो जय हिंद भाई लोगों तो कैसे हो आप लोग यार? मैंने बहुत दिनों से इस चैनल पर वीडियो नहीं डाली तो मैंने सोचा यार क्यों ना आपसे कुछ बात कर ली जाए। तो भाई बहुत से भाई लोग हैं जिनके कमेंट आ रहे हैं कि भाई यार इस सेंटर की भर्ती कब आएगी, उस सेंटर की भर्ती कब आएगी। तो भाई मैं बता दूं, अभी किसी भी सेंटर का भर्ती का कोई भी update नहीं है, मतलब किसी भी सेंटर ने अपना नोटिस जारी नहीं किया है भर्ती के लिए। तो जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आता तब तक मैं कुछ भी नहीं बोल सकता, ठीक है। ऑफिशियल नोटिस आए जब तक ही बता सकता हूँ, लेकिन मेरे अंदाजे से मतलब जिस जैसे मैंने भर्ती देखी उस हिसाब से मैं आपको बता सकता हूँ भाई किस महीने में आपकी भर्ती आ सकती है। और जिस भाई को भी Armoured Centre की Journey, मतलब Armoured Centre में मतलब शुरू से लेके क्या प्रोसीजर होता है, उसकी मैंने फुल Journey वीडियो, मेरी खुद की Journey वीडियो डाली है। वो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में मैं उस वीडियो का लिंक डाल दूंगा भाई, उस वीडियो को वॉच करना, कैसे मैंने कहाँ से कहाँ तक मतलब Armoured Centre का जो फुल प्रोसीजर वीडियो मैंने डाल रखा है। और भाई जिस भाई ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए अदर सेंटर जितने भी सेंटर है relation bharti निकालते हैं उन सब का जो आपके लिए वीडियो मैं प्रोवाइड कराता रहूँगा, कब किसकी भर्ती आएगी, कब किसका एग्ज़ाम होगा। क्योंकि मैंने भी कई सेंटर में relation bharti देखी है, इस हिसाब से मैं बता सकता हूँ। बहुत से भाई लोग बोल रहे थे भाई इस जाट सेंटर की नेक्स्ट भर्ती कब आएगी, उस सेंटर की, मतलब बहुत से सेंटर है ना, आपको भी पता है। तो भाई मैं आपको बता दूँ, जनवरी तक किसी भी सेंटर की relation bharti की update नहीं है, ठीक है। अब तक जनवरी तक किसी कोई भी सेंटर अपना मतलब भर्ती का नोटिस जारी नहीं करेगा। जैसे ही जनवरी ख़त्म होता है भाई, फरवरी मार्च में आपके सेंटर के नोटिस आने शुरू लग नोटिस आने शुरू हो जाएंगे। नहीं आएंगे तो आपको पता पड़ने लग जाएगा भाई कब आपकी relation bharti आने वाली है, है ना। तो अभी तक आप अगर कोई भी बंदा यूट्यूब पे वीडियो डाल रहा है भाई इस सेंटर की भर्ती इस तारीख को है उस तारीख को है, तो वो आपको पागल बना रहा है। अभी कोई भी सेंटर ने अपना नोटिस जारी नहीं किया भर्ती का। अभी आपको पता होगा 15 जनवरी को तो पहले एग्ज़ाम होगा, क्योंकि एग्ज़ाम बाकी कई सेंटर का आपको पता है ना, ओपन का भी एग्ज़ाम होगा, ओपन भर्ती का, और relation bharti है उनका भी एग्ज़ाम होना है। नासिक सेंटर हो गया, इतने बड़े बड़े सेंटर इनका भी अभी एग्ज़ाम भी नहीं हुआ है भाई, तो अभी इनका एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपकी भर्ती आ जाएगी। और बहुत से भाई लोग बोल रहे हैं कि अदर सेंटर के अगर हम अदर सेंटर में अगर हम जाए तो कौन सा सेंटर अच्छा है, तो मैं आपको तीन सेंटर बता रहा हूँ, ठीक है, जो मेरे को अभी लगता है भाई, है ना। एक तो नासिक सेंटर हो गया वो, और एक artillery Nashik centre, artillery centre वो हैदराबाद वाला, ठीक है। नासिक और हैदराबाद, इन दो सेंटर में आप जाना, ज़रूर जाना, चाहे वो भाई का रिलेशन हो चाहे फादर का अदर सेंटर का रिलेशन हो, इस सेंटर में जाओगे तो आपका कंफर्म चांस है। और एक सेंटर और बच गया जो कि मेरा खुद का सेंटर है, सेल्फ सेंटर, भाई का सेंटर है मेरा, वो है Armoured Centre, ठीक है। ये तीन सेंटर है जिसके अंदर अदर चांस का अदर का चांस है भाई। बाकी सेंटर में जाओगे तो आपका टाइम और पैसा दोनों बर्बाद होगा। उन सेंटर की, बाकी सेंटर की मैं बोलूँगा भी नहीं है आपको, ठीक है।
ये तीन सेंटर में आप ज़रूर जाना, अगर आपको लगता है कि आपके रिटर्न की तैयारी अच्छी है, आपका फिजिकल सौ का है तो ही जाना इन सेंटर में। इन सेंटर में तभी जाना जब आपको लगता है कि मेरी रिटर्न की तैयारी अच्छी है, मैं 45 प्लस क्वेश्चन कर सकता हूँ और फिजिकल सौ का मार सकता हूँ, तभी इन सेंटर में जाना ये तीन सेंटर। क्योंकि अदर सेंटर में तो आप कहीं पे भी जाओ भाई, आपका कोई मतलब नहीं है, मतलब चांस कम हो जाता है अदर सेंटर में, सेल्फ सेंटर में ही जाना भाई, ठीक है। मैंने को पता है भाई अदर सेंटर में कोई मतलब नहीं है, रिटर्न की तैयारी अच्छी भी होगी ना तो भी निकाल देते हैं, लेकिन ये तीन सेंटर के जो मैंने नाम बताए इनमें अदर का भी सिलेक्शन होता है, अभी भी हुआ है, ठीक है भाई। अभी भी जो Armoured centre का रिजल्ट आया था ये मतलब इसके अंदर भी हुआ है अदर सेंटर का। और अभी आर टी सेंटर नासिक और जो हैदराबाद का जो एग्ज़ाम होगा ना भाई, उसमें भी देखना बहुत से अदर बंद अदर जो सेंटर है उनका भी सिलेक्शन होगा। मेरा एक खुद का फ्रेंड है जो पहले लगा था, भाई का रिलेशन था, सौ का फिजिकल था, और उन उन पचास क्वेश्चन उसने राइट किए थे और उसका अदर सेंटर में सिलेक्शन हुआ है भाई, ठीक है। तो अदर में भी होता है, लेकिन आपकी रिटर्न की तैयारी अच्छी होनी चाहिए, है ना। और अभी मैं बता दूं, अभी तो सिर्फ एग्ज़ाम चलेंगे पंद्रह जनवरी तक, उसके बाद आपकी आएगी नेक्स्ट भर्ती, है ना। तो भाई जो भी बंदा तैयारी कर रहा है नेक्स्ट relation bharti की, तो अपनी तैयारी शुरू कर दो भाई, और नहीं किया तो शुरू कर दो, और कर, कर दी है तो उसको और अच्छा करने की कोशिश करो। आपका फिजिकल सौ का होगा ना तो आपको अगर से, और सेल्फ सेंटर है तो भाई आपको मतलब लगने से कोई नहीं रोक सकता है ना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा चांस मिलेगा भाई आपको मतलब Army में लगने के लिए। मतलब आपको अगर थर्टी फाइव प्लस क्वेश्चन भी कर दिए ना फिर, फिर तो आपको आपके सिलेक्शन के चांस 100% हो जाएंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है भाई, दो भर्ती देखी है मैंने मेरे सेल्फ सेंटर में, उस उन दो भर्तियों का मैं आपके लिए आप उन दो भर्तियों का एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, है ना। तो भाई अपनी तैयारी, जिसने तैयारी, तैयारी शुरू कर दी है वो और अच्छी कर दो, और जिसने नहीं किया वो अभी शुरू कर दो, क्योंकि आपके पास टाइम बिल्कुल कम बचा है ना। भर्ती आने वाली है आपकी, बहुत कम टाइम है। यही बात बोलूँगा भाई जो तैयारी कर रहे हैं, और दलाल के चक्कर में बिल्कुल मत फंसना। दलाल आपको सिर्फ पागल बनाएंगे, कर कुछ नहीं सकते वो। आपसे पैसे मांगेंगे कि इतने दे दो मैं आपका सिलेक्शन करा दूंगा, इतने दे दो आपका मेडिकल पॉइंट तोड़ा दूंगा। तो भाई ये बिल्कुल पागल जैसी बात है, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं होता। आपकी मेहनत होगी तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। अपनी मेहनत पे विश्वास रखो, किसी दलाल के चक्कर में मत फंसो, ठीक है भाई। वो आपका कुछ नहीं कर सकता, आपको सिर्फ पैसे दे के आप भाग जाएगा। आपकी मेहनत ही आपका सिलेक्शन दिलाएगी। जैसे ही आप relation bharti में देखने जाओगे ना तो बहुत से दलाल आने, आने लग जाएंगे, ठीक है। ये पैसे दे दो, ये करा दूंगा, वो करा दूंगा, कुछ भी नहीं होगा। बस आपकी मेहनत पे विश्वास रखो, और जिस भाई ने भी तैयारी शुरू नहीं की है शुरू कर दो, क्योंकि बहुत जल्दी आपकी relation bharti आने वाली है। और जैसे ही भाई मेरे को अभी आपको पता होगा कि मेरा भी सिलेक्शन हुआ है Army में Armoured centre के थ्रू, तो मैं भी वहीं पे जाऊंगा। अगर मैं आपके लिए वीडियो प्रोवाइड नहीं करा पाऊँ तो भाई शॉर्ट्स वीडियो आपके लिए आती रहेगी। जैसे जैसे मेरे को मौका मिलेगा तो मैं लॉन्ग वीडियो भी डालूंगा, ठीक है भाई। जैसे भी आपको इन्फॉर्मेशन देने की मेरी पूरी कोशिश रहेगी। ओके भाई, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ठीक है, और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑल पे सेलेक्ट करना। तो जय हिंद भाई लोगों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।